दोस्तों, मैं अमर आपके अपने चैनल studentaddalive में आपका हार्दिक स्वागत है। मैं बताना चाहूँगा कि इस साल की जनवरी की सबसे 10 बड़ी वैकेंसियों के बारे में, जिसे आप जानते भी होंगे सर, और इसके बारे में वैकेंसी के बारे में जानकारी मैं बताना चाहूँगा कि इस साल की सबसे बड़ी 10 वैकेंसी, जिसको सर भूलना भरना ना भूलें, जिसमें अभी मैं मैंने पार्ट वन में सिर्फ 10 बड़ी वैकेंसी के बारे में ही आपको जानकारी दे रहा हूँ। नेक्स्ट वीडियो में अगली जानकारी मैं पूरी बताऊंगा, ठीक है। चलिए समय न गवाते हुए इसके वैकेंसी के बारे में मैं आपको पूरी डिटेल्स बताता हूँ। सबसे पहली वैकेंसी निकली हुई है वेस्ट बंगाल एसएससी रिक्वायरमेंट की, जिसमें आपको असिस्टेंट टीचर की पोस्ट दी गई है, जिसमें कि आपकी ये टोटल चार सौ पैंसठ वैकेंसी दी गई है, ठीक है। जिसमें कि बता देना चाहूँगा कि इसमें कई एप्लीकेशन फ़ी के बारे में जनरल एवं ओबीसी के लिए 250 प्लस है चार्जेस, और एस सी एस टी के लिए नील है, यानी एस सी एस टी के लिए कोई भी चार्जेस नहीं लगेंगे। पेमेंट मोड जो होगा बाय कैश ओनली है, जिसकी स्टार्टिंग डेट जो है 23 जनवरी 2020 से शुरू हो गई है, सॉरी 23 फरवरी 2020 से, और क्लोजिंग डेट 6 जनवरी 2021, और लास्ट डेट ऑफ पेमेंट की है 7 जनवरी के लिए, ठीक है। एवं मैं बताना चाहूँगा इसमें जो एज की बातें हैं, जो इसमें मिनिमम एज खोजी जा रही है उसमें 21 ईयर एवं मैक्सिमम जो है 40 ईयर्स के लिए है। टोटल फोर्टी फोर हंड्रेड सिक्सटी फाइव vacancy है। तो दोस्तों इसको भरना ना भूलें। एवं मैं चलता हूँ अब दूसरे वैकेंसी के बारे में, ठीक है। दूसरी वैकेंसी जो है आपकी आई हुई है जेके यानी Jharkhand Jammu and Kashmir SSB vacancy के, जिसमें सर आपको चार सौ अंठावन पोस्ट की वैकेंसी दी गई है, ठीक है। इसमें steno, plant protection operator, field supervisor की वैकेंसी दी गई है, ठीक है। इसके बारे में बता दे रहा हूँ। एप्लीकेशन फ़ी 350, पेमेंट मोड होगा ओनली फॉर नेट बैंकिंग या क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड, जिसकी अप्लाई की डेट 15 जनवरी 2021 से स्टार्ट होने वाली है दोस्तों, 15 जनवरी 2021, और इसकी जो लास्ट डेट होगी 14 फरवरी 2021। फॉर इसमें एज लिमिट के बारे में जो दी गई है, अदर के लिए 40 years, S C S T, railway, R B A, A L C जो पोस्ट दी गई है उसके लिए 43 ईयर्स, फिजिकल चैलेंज के लिए 42, एक्स सर्विसमैन के लिए 48 एवं गवर्नमेंट सर्विस के लिए 40 वर्ष दी गई है, जिसमें कि आपकी बहुत सारी पोस्टें हैं, ठीक है। जिसको डिटेल से जानकारी मैं लिंक दे दूंगा, लिंक के डिस्क्रिप्शन के द्वारा आप जानकारी को चेक कर सकते हैं, ठीक है। चलिए मैं अब तीसरी वैकेंसी के बारे में बताना चाहूँगा, जो कि Karnataka postal circle GDS requirement की आई है वैकेंसी, जिसमें कि टोटल 2443 वैकेंसी के बारे में बताया जा रहा है, जिसमें कि आपकी जो है वैकेंसी की स्टार्टिंग डेट एवं इसके सबसे पहले मैं बता दे रहा हूँ एप्लीकेशन फ़ी के बारे में। एप्लीकेशन फ़ी जो कि ओबीसी और अदर के लिए एक सौ रुपये, फीमेल एससी एसटी कैंडिडेट के लिए एवं पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए कोई भी चार्जेस नहीं है। पेमेंट मोड जो होगा क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड एवं नेट बैंकिंग के माध्यम से कर सकते हैं। इसकी स्टार्टिंग डेट जो है ऑनलाइन की 21 दिसंबर 2020 से स्टार्ट हो चुकी है एवं last starting date, last date जो होगी रजिस्ट्रेशन की एंड फ़ी पेमेंट की, उसकी 20 जनवरी 2021 को होगी। और last date of apply online का डेट जो होगा 21 दिसंबर तक होगा एवं सबमिट फॉर्म करने की लास्ट डेट 20 दिसंबर तक होगी। चलिए दोस्तों, एज लिमिट के बारे में जानकारी बता देना चाहता हूँ। इसकी मिनिमम 18 ईयर्स है, मैक्सिमम 40 ईयर्स है, ठीक है, जिसमें कि एज रिलैक्सेशन सभी में होता है S C S T O B C के लिए, ठीक है। और इसकी मिनिमम क्वालिफिकेशन टेंथ पास होनी चाहिए, जिसमें आपको branch post master, assistant branch post master, डाक सेवक, टोटल 2443 पोस्ट की वैकेंसी दी गई है, जिसकी मैं इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जिसके माध्यम से आप फॉर्म को फिल कर सकते हैं, ठीक है। चलिए दोस्तों, मैं अब नेक्स्ट वैकेंसी के बारे में जानकारी बताना चाहूँगा। त्रिपुरा त्रिपुरा गवर्नमेंट द्वारा जो की है चार हज़ार एम टी एस एवं L D S L D C की वैकेंसी, जो director of employment Tripura M T S एवं एल डी सी की वैकेंसी है, ठीक है, जिसके बारे में बताना चाहूँगा। इसकी सबसे पहले एप्लीकेशन फ़ी जो कि है यूआर कैटेगरी के लिए दो सौ रुपये, एस सी एस टी के लिए एक सौ पचास, पी डब्ल्यू डी के लिए कोई भी चार्जेस नहीं लगेंगे। और पेमेंट मोड जो होगा ओनली फॉर ऑनलाइन के माध्यम से। एवं इम्पोर्टेंट डेट बताना चाहूँगा, इसकी फॉर्म जब आप फिल कर सकते हैं 28 दिसंबर से स्टार्ट हो चुके हैं और लास्ट डेट जो है इसकी पेमेंट की एवं ऑनलाइन की 11 फरवरी तक है, ठीक है, जिसमें डेट ऑफ एग्ज़ाम की अभी डेट नहीं निकाली गई है, उसकी जल्द से जल्द निकलेगी, जिसका मैं अपने चैनल के माध्यम से जल्द से जल्द ही आपको इसके लिए जानकारी दी जाएगी। इसकी एज लिमिट के बारे में बता दे रहा हूँ, मिनिमम एज लिमिट 18 ईयर्स और मैक्सिमम 41 ईयर्स है, ठीक है। एज रिलैक्सेशन सभी में होते हैं, ठीक है। क्वालिफिकेशन जो है यूआर के लिए यानी अदर के लिए एट्थ पास एवं एस सी एस टी और पीएच कैंडिडेट के लिए यानी हैंडीकैप कैंडिडेट के लिए फिफ्थ क्लास, ठीक है, जिसमें multitasking staff group D non technical के लिए दो सौ पचास सॉरी पच्चीस सौ सीटों की वैकेंसी आई हुई है, ठीक है। इनका भी मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जिसके माध्यम से आप फॉर्म को फिल कर सकते हैं। ये सबसे बड़ी वैकेंसी है जो कि Odisha Odisha sub coordinate staff selection commission के द्वारा निकाली गई है, जिसमें टोटल चौंसठ सौ बत्तीस यानी six thousand four hundred thirty two post के लिए वैकेंसी दी गई है। चलिए दोस्तों, इसके एप्लीकेशन फ़ी के बारे में जानकारी बताना चाहूँगा। फॉर अदर के लिए hundred rupees, S C S T P W D के लिए कोई भी चार्जेस नहीं होंगे। फॉर्म ऑनलाइन फिल होंगे, जिसकी रजिस्ट्रेशन एवं पेमेंट फ़ी की डेट जो है स्टार्ट हो जाएगी सात दिसंबर 2020 से और last date of registration and payment fee पाँच जनवरी 2021, ठीक है, जो कि अब एक्सटेंड हो करके ये इकतीस दिसंबर से 12 जनवरी तक, यानी आप टोटल 12 जनवरी तक आप इसको फॉर्म को फिल कर सकते हैं। तो जिन्होंने भी नहीं अभी तक फॉर्म फिल किया है या मिस कर चुके हैं तो इस फॉर्म को जल्द से जल्द भरें, ठीक है। और इसकी एज लिमिट के बारे में दोस्तों बताना चाहूँगा, मिनिमम एज लिमिट 21 ईयर्स और मैक्सिमम 32 ईयर्स है। क्वालिफिकेशन के बारे में बता दे रहा हूँ, इसमें जो है मिडिल स्कूल एग्जामिनेशन पास या मैट्रिकुलेशन पास होनी चाहिए, जिसमें आपको पोस्ट के बारे में बता दे रहा हूँ, नर्सिंग ऑफिसर चौंस के लिए ही वैकेंसी है, जो कि टोटल चौंसठ सौ बत्तीस वैकेंसी है। ये सबसे बड़ी वैकेंसी है दोस्तों, भरना ना भूलें, ठीक है। चलिए दोस्तों, नेक्स्ट वैकेंसी के बारे में जानकारी बता देना चाहता हूँ। अभी MP CONSTABLE की रिक्वायरमेंट आई हुई है, ठीक है। एमपी के लिए सबसे बेहतरीन वैकेंसी है दोस्तों, जिसमें कि टोटल फोर थाउजेंड वैकेंसी है। Madhya Pradesh professional examination board के द्वारा फोर थाउजेंड की वैकेंसी निकाली गई है। चलिए इसके बारे में बता देना चाहता हूँ, जिसकी application fee S C S T and other के लिए फोर हंड्रेड सिंगल पेपर एवं थ्री हंड्रेड डबल पेपर, एवं जनरल के लिए होते हैं eight hundred single paper and double paper के लिए सिक्स हंड्रेड। एवं मोड ऑफ पेमेंट का जो होगा ऑनलाइन के माध्यम से ही सिर्फ कर सकते हैं।
जिसकी मैं स्टार्टिंग डेट बता दे रहा हूँ सबसे पहले, जो कि 8 जनवरी 2021 से फॉर्म फिल होंगे। ये सबसे पहले थे 24 दिसंबर 2020 से लेकर के 21 दिसंबर, लेकिन ये चेंज हो करके ये 8 जनवरी 2021 हो गए हैं, जिसकी समाप्ति तारीख 22 जनवरी 2021 हो गए हैं अब, ठीक है। और इसकी लास्ट करेक्शन एप्लीकेशन जो करेक्शन का डेट है 27 जनवरी 2021 तक है दोस्तों। और इसकी एग्ज़ाम की डेट दे दी गई है जो कि 6 मार्च 2021 को होगी दोस्तों, ठीक है। और इसकी एज लिमिट के बारे में बता देना चाहता हूँ, मिनिमम 18 इयर्स, जनरल के लिए, मेल के लिए 33 इयर्स मैक्सिमम, और maximum female general OBC SC ST के लिए 38 इयर्स। कांस्टेबल रेडियो के लिए होगा क्वालिफिकेशन 8 टेंथ 12th पास, जिसमें 138 सीटों के लिए दी गई है। एवं कांस्टेबल जीडी पोस्ट के लिए जिसमें ten plus two ITI diploma degree या रिलीवेंट जो भी है पोस्ट आपकी क्वालिफिकेशन, उसके लिए टोटल अड़तीस सौ बासठ पोस्टों के लिए वैकेंसी दी गई है, जिसका अप्लाई ऑनलाइन का लिंक आपको 8 जनवरी 2021 से एक्टिव हो जाएंगे। उसके बाद आप फॉर्म को फिल कर सकते हैं, ठीक है। और मैं नेक्स्ट वैकेंसी के बारे में बताना चाहूँगा जो कि NHM RECRUITMENT ASSAM की ओर से आई हुई है, जिसमें आपको आसाम सरकार ने ये मेडिकल एवं हेल्थ रिक्वायरमेंट बोर्ड के द्वारा निकाले गए वैकेंसी, ठीक है। इसमें टोटल आपकी वैकेंसी जो दी गई है 476, जिसमें जनरल के लिए 250, OBC SC ST के लिए जो दी गई है एप्लीकेशन फी एक सौ पचास रुपये। Only for mode of payment जो दी गई है ट्रेजरी चालान या ऑनलाइन गवर्नमेंट रिसिप्ट के माध्यम से ही होगा, जिसकी लास्ट डे की अप्लाई है 15 January 2021। Age limit minimum 21 years, maximum 38 years. और क्वालिफिकेशन जो होनी चाहिए कैंडिडेट को MBBS degree recognise या पास होनी चाहिए या मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया के अंदर जो है, ठीक है। और कैंडिडेट को रजिस्टर्ड होना चाहिए असम मेडिकल काउंसिल के अधीन, तो ही ये फॉर्म फिल कर सकते हैं। यानी कि सिर्फ ये असम के स्टूडेंटों के लिए ये पोस्ट बेहतर है, तो इसे भरना ना भूलें, जिसकी ऑनलाइन अप्लाई की डेट स्टार्ट हो चुकी है लास्ट जनवरी पन, लास्ट है 15 जनवरी तक।
और एक सबसे बड़ी बिहार की वैकेंसी के बारे में बताना चाहूँगा, जो कि Bihar state health society Bihar staff nurse के लिए फॉर्म आई हुई है, जो कि इकतालीस सौ दो पोस्टों के लिए दिया गया है। इसमें दोस्तों सबसे बड़ी बात है, एप्लीकेशन फ़ी के बारे में बता देना चाहता हूँ। General E W S B C M B C के लिए मेल के लिए 500 एवं U R E B C B C M B C female या S C S T candidate के लिए जो बिहार के डोमिसाइल के हैं और पी डब्ल्यू के लिए 250। पेमेंट मोड जो होंगे नेट बैंकिंग, क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड के द्वारा, जिसकी स्टार्ट ऑनलाइन अप्लाई की डेट होगी थर्टी फर्स्ट दिसंबर से स्टार्ट हो चुकी है और लास्ट डेट ऑफ अप्लाई एवं पेमेंट का जो होगा ट्वेंटी जनवरी 2020 शाम के छः बजे तक। और एज लिमिट के बारे में बताना चाहूँगा, मैक्सिमम एज होना चाहिए थर्टी सेवन एवं मैक्सिमम एज फीमेल का होना चाहिए, जिसमें बीसी, एमबीसी मेल या फीमेल के लिए फोर्टी एट ईयर्स, फोर्टी ईयर्स और मैक्सिमम एज ऑफ लिमिट जो है एससी, एसटी मेल या फीमेल के लिए फोर्टी टू है। सभी में एज रिलैक्सेशन रहते हैं, जो कि आप ओबीसी का कैरेक्टर या एससी एसटी का लगा करके आप एज रिलैक्सेशन के मौका का का लाभ उठा सकते हैं। और क्वालिफिकेशन जो है जीएनएम यानी जनरल नर्स मिडवाइफरी के लिए कोर्स या बीएससी नर्सिंग होना चाहिए या पोस्टल बेसिक और बीएससी नर्सिंग से, जिसमें स्टाफ नर्स के लिए इकतालीस सौ दो पोस्टों की वैकेंसी दी गई है। तो सर जल्द से जल्द दोस्तों इस फॉर्म को भी भरना ना भूलें। एवं नेक्स्ट है आंध्र प्रदेश वार्ड वॉलेंटियर रिक्वायरमेंट की, ठीक है, जिसमें जो है आपको टोटल चौहत्तर सौ चौवालीस पोस्टों के लिए वैकेंसी दी गई है दोस्तों। बेहतरीन वैकेंसी है, आंध्र प्रदेश में आई हुई है। जिसे भी फॉर्म भरना है जल्द से जल्द फिल करें दोस्तों, जिसमें जो है आपको सभी जगहों के लिए अलग-अलग डेटों की दी गई है। जैसे वाई एस आर डिस्ट्रिक्ट का नेम है कड़ापा के लिए दो नवंबर से स्टार्ट हो चुकी है, सात नवंबर तक की समाप्त हो चुकी है। अभी जो है चिन्नौर में है, जो कि 25 नवंबर से 5 जनवरी तक इसकी वैकेंसी की लास्ट डेट थी, ठीक है। जिसका अप्लाई अगर जो करना चाहेंगे मैं आपको इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जिसके माध्यम से आप अप्लाई की फॉर्म कर सकते हैं, ठीक है। जो कि सभी वैकेंसी आपको जल्द से जल्द ही, और ये कृष्णा में भी 11 जनवरी 2021 तक है दोस्तों।
तो इस फॉर्म को भी भरना ना भूलें, जिसमें जो अभी तक नहीं फॉर्म भर पाए हैं, जो चूक गए हैं, तो कृपया इस फॉर्म को जल्द से जल्द भरें। और West Bengal assistant teacher online की पोस्ट के लिए वैकेंसी है, जो कि चार सौ पैंसठ पोस्टों के लिए दी गई है, जिसमें जनरल ओबीसी के लिए जो चार्जेस हैं 250 plus charges, plus SC ST के लिए नील, कोई भी चार्जेस नहीं। इसकी अप्लाई की डेट स्टार्ट हो चुकी है तेईस दिसंबर से, जो कि लास्ट अप्लाई की डेट 6 जनवरी तक से होगी और पेमेंट फ़ी का सात दस जनवरी तक। ठीक है, मिनिमम एज 21 और मैक्सिमम 40। ठीक है, तो दोस्तों हमारी ये जानकारी कैसी लगी ये हमें कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताएंगे। एवं अगर जो फॉर्म भरने में किसी भी प्रकार की परेशानी हो तो हमें कमेंट ज़रूर करें, कमेंट के माध्यम से आपको पूरी जानकारी दी जाएंगी। और दोस्तों बताना चाहूँगा, अगर इस प्रकार की ही वैकेंसी की और जानकारी जानना चाहते हैं तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें, ताकि हमारे द्वारा आपको इस प्रकार की और सारी वैकेंसी की जानकारी दी जाएगी। ये पार्ट वन है और पार्ट टू को देखना ना भूलें, इसमें भी आपको सबसे बड़ी वैकेंसी के बारे में हमारे द्वारा जानकारी दी जाएगी। तो हम दो, दोस्तों आखिरी में यही कहना चाहूँगा, चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। जय हिंद, धन्यवाद।